Hey guys, welcome to my channel. तो मैं आ गई एक और नए वीडियो के साथ और मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ अपने मिनी गार्डन में कि मैंने मिनी गार्डन में क्या क्या लगाया हुआ है। और चलिए आप लोग को ले चलते हैं मिनी गार्डन में। एंड मैं फाइनली आ गई हूँ मिनी गार्डन में और आप लोगों को दिखाती हूँ यहाँ पे क्या क्या लगाया हुआ है।
ये नींबू का पेड़ जो आप देख रहे हैं उसे मैंने खाने के लिए कट किया था, तो उसमें से चार पांच बीज मैंने वॉश करके ले लिया था और उसे मिट्टी में लगा दिया था। आप भी इस तरीके से लगा सकते हैं। चार पांच बीज मैंने इसीलिए लिया था क्योंकि आ, कुछ बीज जो होते हैं वो हेल्दी होते हैं तो वो पनप जाते हैं, कुछ बीज जो चिपके हुए होते हैं वो नहीं पनप पाते हैं। और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा मेरा प्लांट हो गया है। मैंने पिछले सर्दी में इसे लगाया था, वन ईयर में इतना अच्छा ग्रो किया है। एंड आठ से दस दिन में आप डालोगे मिट्टी में तो आपका रिजल्ट आ जाएगा कि पौधे जो है पनप जाते हैं। और सर्दी में आप इसे बहुत आसानी तरीके से लगा सकते हैं। मैंने भी सर्दी में लगाया था और दो पेड़ मेरे बचे हुए हैं। अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ, ये करी पत्ता का पेड़ है, इसे मीठा नीम भी बोला जाता है और ये हर घर में अवेलेबल होता है क्योंकि किचन गार्डन प्लांट है। और आप देख सकते हैं मेरा ये दो साल का जो है पेड़, और इसे मैंने मार्केट से परचेज किया था एक पेड़, और दूसरा पेड़ जो है इसमें जो फूल आए थे और बीज जो लगे थे तो उसी को मैंने गमले में डाल दिया था, उससे दूसरा प्लांट मेरा तैयार हो गया था। तब देख सकते हैं कितना घना है, पत्ते बहुत ही अच्छे से मतलब ग्रो कर रहे हैं। आयुर्वेद में इसकी पत्तियों का बहुत ही ज़्यादा महत्व है क्योंकि बहुत सारे दवाइयों में करी लीव्स के पत्ते को यूज किया जाता है। हम सबको हर घर में करी लीव्स और मीठा नीम ज़रूर लगाना चाहिए क्योंकि बहुत ही आसानी से ये लग जाते हैं। अब मैं दिखाने वाली हूँ आपको ये गुड़हल का फूल, इसे अड़हुल का भी फूल बोला जाता है। ये बहुत सारे कलर में आते हैं, इसका जो येलो कलर हो गया, रेड कलर, पिंक कलर, बहुत सारे आते हैं। और आप देख सकते हैं इसे मैंने गमले में लगाया था, ये भी दो ढाई तीन साल से लगा होगा और बहुत ही ज़्यादा इसमें फ्लावर वगैरह आते हैं। एंड देखिए इसकी जड़ें जो हैं अभी थोड़ा सा ये इसके लीव्स वगैरह जो हैं वो निकल गए हैं, नए नए लीव्स आए हैं इसमें। ये तो मेरा रेड कलर है और हम लोग जो इसकी खुदाई वगैरह करते हैं वो पंद्रह दिन पे कर देते हैं। एंड आप देख सकते हैं ये रोज़ का पेड़ है, इसे मैं मार्केट से लेके आई थी और ये भी दो ढाई साल से है। और इसकी मैं कटिंग वगैरह कर देती हूँ तो नए नए जो इसके प्लांट हैं वो आ जाते हैं, रूट्स वगैरह देख सकते हैं आप। एंड यहाँ पे एक मैं मैं दिखाने वाली हूँ आपको, देखिए इसमें एक कली भी आया हुआ है। और जब मैं कली देखती हूँ तो मैं बहुत ही खुश हो जाती हूँ क्योंकि मेरे लगाए हुए जो फ्लावर वगैरह हैं उसमें जो फूल खिलते हैं तो देख सकते हैं कितना अच्छा रिजल्ट आया हुआ है। और अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ ये अरवी का जो पेड़ लगाया है। मैं खाने के लिए सब्जी लेके आई थी तो मम्मी ने इसे पाँच छः गांठे को डाल दी थी मिट्टी में, और जिससे देख सकते हैं आप कितना अच्छा रिजल्ट आया है। आप भी इस तरीके से आसानी से लगा सकते हैं घर में गमले में। और देख सकते हैं ये वन मंथ का रिजल्ट है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। और इसके जो पकौड़े हैं, सब्जी है, वो भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और देख सकते हैं ये छोटा सा एक पेड़ था एंड वन मंथ में देख सकते हैं इसके पत्ते कितने अच्छे से ग्रो किए हैं।
और बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत हेल्दी भी होता है। इसे आसानी से लगा सकते हैं गमले में और सेवन से एट डेज़ में आपको छोटे छोटे से प्लांट जो है वो दिखने शुरू हो जाएँगे। आप कभी भी चावल दाल को वॉश करके सिंगिंग में ना फेंकें, क्योंकि इसमें बहुत सारे पौष्टिक गुण पाए जाते हैं जो हमारे पेड़ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। एंड मैं हमेशा अपने गमले में चावल दाल का पानी जो है मैं उसको डालती हूँ।
और मैं आपको एक और चीज़ दिखाने वाली हूँ और ये देखिए एलोवेरा लगाया हुआ है मैंने।
ये आप देख सकते हैं एलोवेरा का पेड़ कितना अच्छा ग्रो कर रखा हुआ है। गमले मैंने दो तीन साल से लगाया हुआ है इसे और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। एलोवेरा का आप जूस भी पी सकते हैं जो कि हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बहुत फ़ायदा होता है। एंड मैं हमेशा अपने फेस पे इसे अप्लाई करती हूँ, इसका जूस निकाल के एंड अपने हेयर पे भी अप्लाई करती हूँ। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है इसका, मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर बोले कि ये बॉडी को वो हेल्दी बनाता है तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको स्किन पे इसके फ़ायदे दिखेंगे, बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके। आप हल्दी के साथ इसे लगाएँगे तो डार्क सर्कल वगैरह जो है वो आपको मॉर्निंग में देखेंगे तो थोड़ा सा फ़र्क लगेगा।
तो मैंने आपको एक साइड का दिखाया है और मैं आपको दूसरे साइड का दिखाती हूँ क्योंकि मैंने दो साइड लगाया हुआ है, एक साइड गेट है इसीलिए। एंड चलिए दिखाते हैं आपको।
तो मैं एक और पेड़ दिखाने वाली हूँ आपको और आप देख सकते हैं ये केले का पेड़ है। मैं इसे पूजा करने के लिए लेके आई थी और तीन साल में देख सकते हैं कितना अच्छा ग्रो किया है, गमले में है और ज़्यादा तो नहीं हुआ है। एंड इसके देख सकते हैं नए नए लीव्स आते रहते हैं हमेशा। एंड देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। और जो भी सूखे हुए लीव्स होते हैं उन्हें मैं कट करके गमले में ही मिट्टी के अंदर डाल देती हूँ, जिससे ये खाद का रूप ले लेगा एंड हमारे पौधे को अच्छा रिजल्ट भी आएगा। और इसके जो लीव्स हैं उससे मैंने सोचा है इस दिवाली में तोरण बनाऊँ, क्योंकि इसके लीव्स जो है वो सूख ही जाते हैं, मैं ज़्यादा यूज़ तो कर, कर नहीं पाती हूँ। एंड मैं आपको और एक और पेड़ दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए तुलसी माता का पेड़ है जो हर घर में अवेलेबल होता है और हम लोग इनकी पूजा करते हैं। बहुत ही आसानी से आप तुलसी माता का पेड़ अपने घर में लगा सकते हैं। और तुलसी माता का जो पेड़ है वो थर्सडे को लगाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। इसके पत्ते को आप जो मॉर्निंग में भी खाली पेट में खा सकते हैं, जो कि बहुत ही फ़ायदा होता है। आप कभी भी खाएं तो चबा के ना खाएं, क्योंकि इसमें जो है वो पारा होता है, वो हमारे दांतों को ख़राब कर देता है। एंड आप देख सकते हैं इसकी जो कहते हैं ना मज्जर, उसको मैं ऐसे लेके और गमले में डाल देती हूँ, जिससे उसमें छोटे-छोटे से प्लांट आ जाते हैं। आयुर्वेद में बहुत ही फ़ायदा होता है तुलसी का जो पौधा है उसे आप काढ़ा वगैरह बना के पी सकते हैं, चाय वगैरह में बहुत सारे लोग डाल के उसे पीते हैं। एंड यहाँ पे मैं दिखाने वाली हूँ आपको ये सदाबहार का पेड़ है और जो बहुत ही ज़्यादा इसमें फूल खिलता है। दुर्गा पूजा में मैं इसे बहुत ज़्यादा ही यूज़ की थी। एंड आप देख सकते हैं इसमें जो जब मैं इसका फूल नहीं तोड़ी थी तो इसमें जो बीज थे वो देखिए इसमें गिर गया था, तो दो तीन चार पेड़ इसमें से निकल आए हैं। एंड बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और कोई भी फूल आपको ना मिले तो ये फूल तो मिल ही जाता है पूजा करने के लिए।
गाइस तो चलिए एक और पेड़ दिखाते हैं। तो ये पेड़ है पोरो का पेड़ हम लोग बोलते हैं। आप लोग के साइड क्या बोलते हैं आप लोग प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड इसे मैं मार्केट से लेके आई थी तो थोड़ा सा इसमें डंठल था तो मम्मी ने इसे गमले में डाल दिया था और देख सकते हैं कितना अच्छा रिजल्ट आया हुआ है। छोटे छोटे से लीव्स आए हुए हैं इसमें। एंड इसका जो है जैसे पकौड़ा वगैरह बना के खाते हैं, दाल में भी डाल के खाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और देख सकते हैं मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है जब मैं कुछ लगाती हूँ। का जो पालन होता है उसमें भी इसके जो पत्ते हैं उसके पकौड़ा वगैरह खाया जाता है क्योंकि बहुत ही अच्छा होता है ये। एंड uh, मैं आपको एक और पेड़ दिखाने वाली हूँ। अब जो मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ वो पेड़ मम्मी ने लगाया था और मुझे नहीं पता था कि मम्मी ने कब लगाया है, तो मैंने बाद में देखा था, इसलिए आप लोगों को भी दिखाते हैं। गाइस तो मैं गई थी घर और वहाँ पे मेरे पेड़ में अमरूद फले हुए थे तो वहाँ से मैं लेके आई थी। तो मम्मी ने नहीं खाया था तो वो थोड़ा सा गल गया था तो मम्मी ने इसे गमले में डाल दिया था। जब इसमें पेड़ आ गया था तो मैंने पूछा इसमें क्या लगा है, तो मम्मी ने बताया कि अमरूद नहीं खाई थी तो उसे मैंने इसमें डाल दिया है। और देख सकते हैं कितना अच्छा रिजल्ट आया। मैं तो बहुत ही खुश हो गई देख के। और देख सकते हैं कितने सारे मतलब पेड़ आए हुए हैं इसमें, क्योंकि बहुत सारे तो गल गए थे क्योंकि पानी शायद मम्मी बहुत ज़्यादा डाल दी थी इस वजह से। रेड वाले जो अमरूद होते हैं ना उसी का पेड़ है, क्योंकि बहुत ही कम मिलते हैं रेड वाले जो अमरूद होते हैं। एंड मैं आपको एक और पेड़ दिखाने वाली हूँ, ये लास्ट पेड़ है। और ये पेड़ मैं अपराजिता का लेके आई थी ऑफिस से, क्योंकि मैं जो लगाई थी गमले में वो सूख गया था। तो ये पेड़ मुझे बहुत ही पसंद है और अच्छा भी होता है लगाना। तो मैंने ऑफिस में देखा बहुत सारा था तो मैं एक ले आई थी। एंड देख सकते हैं मैंने इसे लगाया और ये बहुत ही जल्दी लग गया था, क्योंकि इसका जो है वो मैं मिट्टी के साथ लेके आई थी, क्योंकि जब भी आप कहीं से भी पेड़ ले तो थोड़ा सा मिट्टी भी ले ले वहाँ से, इससे अच्छी जल्दी लग जाता है पेड़। गाइस तो वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक कर दीजिए और बाय बाय।